एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक युवक रहता था जिसका दिल हमेशा उदास रहता था। उसने गुरु की शरण ली और कहा, गुरुदेव, मेरा दिल हमेशा दुखी क्यों रहता है? गुरुदेव ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, जीवन में दुख और सुख एक साथ होते हैं, परंतु तुम्हें अपनी चिंता से मुक्त होना चाहिए। युवक ने पूछा, कैसे गुरुदेव? गुरुदेव ने उसे एक कट्टा दिया और कहा, इसमें लकड़ी भरकर जला दो और फिर मुझे वापस लाकर देना। युवक ने गुरुदेव की हुकूमत मानते हुए वही किया। जब वह वापस लौटा तो गुरुदेव ने पूछा, तुम्हें उसमें क्या दिखाई दिया? युवक ने जवाब दिया, लकड़ी कुछ देर तक जली रही, फिर बुझ गई। गुरुदेव ने कहा, इसका ये मतलब है कि जब चिंगारी दुख लाए तो हमें उसे अपने दिल से जला देना चाहिए। दुख की चिंगारी को जलाकर ही हम आत्मा को मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। युवक ने गुरुदेव की बातों को समझा और उसने अपनी चिंता को ध्यान में लेना शुरू किया। उसका दिल धीरे धीरे सुखी हो गया और उसने समझा कि वास्तव में सुख उसके अंतर में है, जो कभी-कभी चिंताओं और दुखों के बाद भी उगल जाता है।